Good morning students, class four maths. Students, आज के वीडियो में हम आपका चैप्टर टेन मेज़रमेंट इसे स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिए, मेज़रमेंट आप पिछली क्लासेस में ही पढ़ चुके हो। मेज़रमेंट का मतलब होता है मापना। देखो, कोई भी हमारे पास चीज़ है, उसकी लंबाई, वज़न, कैपेसिटी, ये सभी हम मेज़र करते हैं, मापते हैं। तो इन सभी को एक यूनिट में मापा जाता है। जैसे कि आप जानते हो, पिछली क्लासेस में आपने पढ़ा भी है, किसी चीज़ की लेंथ या हाइट जब मापनी होती है तो हम यूज़ करते हैं इनकी यूनिट्स, जो कि हैं आपकी सेंटीमीटर, मीटर एंड किलोमीटर। छोटी चीज़ों की लेंथ नापने के लिए हम सेंटीमीटर यूनिट यूज़ करते हैं, बड़ी चीज़ों की लेंथ नापने के लिए हम मीटर यूनिट को यूज़ करते हैं, और दो जगहों के बीच की दूरी मापने के लिए हम किलोमीटर यूनिट का इस्तेमाल करते हैं। अब हमें किसी चीज़ का वेट मापना है, वेट मेज़र करना है, उसका वज़न मापना है, तो हम यूज़ करते हैं यूनिट्स हैं आपकी मिलीग्राम, ग्राम एंड किलोग्राम। बिल्कुल हल्की फुल्की चीज़ें, बिल्कुल हल्की फुल्की चीज़ें जो होती है उनको, उनका वज़न मापने के लिए हम मिलीग्राम यूनिट यूज़ करते हैं, और जिनका वज़न कम होता है उनको मेज़र करने के लिए हम ग्राम यूनिट का यूज़ करते हैं। देखो, मिलीग्राम से थोड़ा ज़्यादा होता है लेकिन कम होता है, और किलोग्राम यूनिट्स का इस्तेमाल करते हैं हम भारी चीज़ों का वज़न मेज़र करने के लिए। अब हमें किसी बर्तन की जो कैपेसिटी है, क्षमता है, उसकी जो, उसके अंदर जितना लिक्विड अपने अंदर रखने की जो उसकी कैपेसिटी होती है, क्षमता होती है, उसे मेज़र करते हैं हम मिलीलीटर और लीटर यूनिट में। देखो, अगर कोई बर्तन छोटा है, उसमें कम लिक्विड आ सकता है, तो हम मिलीलीटर मिलीलीटर यूनिट का इस्तेमाल करेंगे, और अगर कोई बर्तन बड़ा है, उसमें ज़्यादा लिक्विड आ सकता है, तो हम लीटर यूनिट का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो देखिए, यहाँ पे वार्म अप में आपको दिया गया है, कुछ पिक्चर्स बनी गई बनी हुई हैं। आपको क्या करना है, आप इन्हें मेज़र करने के लिए कौन सी यूनिट का इस्तेमाल करोगे, सही यूनिट आपको लिखनी है। देखो, आपको यहाँ पे दी भी गई है centimetre, metre, kilometre, gram, kilogram, litre and millilitre. In units को आपको यूज़ करना है। जैसे फर्स्ट देखो, लेंथ ऑफ अ पेंसिल, इस पेंसिल की लेंथ, लंबाई मापनी है। तो देखो, पेंसिल छोटी होती है तो आप उसे सेंटीमीटर में ही मेज़र कर सकते हो, तो सेंटीमीटर लिखोगे। नेक्स्ट में देखो, ट्री की हाइट मापनी है, तो देखो ट्री बड़ा होता है तो आप उसे मीटर यूनिट को यूज़ करोगे। फिर देखो, quantity of a medicine in bottle, इस बॉटल में जो मेडिसिन है, दवाई है, उसकी क्वांटिटी आपको मापनी है। तो देखो, बॉटल छोटी सी होती है तो आप इसी क्वांटिटी को मिलीलीटर यूनिट में माप सकते हो। फिर देखो, दरवाज़ा है, इसकी लेंथ मापनी है, तो लेंथ को हम मापेंगे, दरवाज़ा बड़ा होता है, सेंटीमीटर में तो मापा नहीं जाएगा क्योंकि सेंटीमीटर में हम छोटी चीज़ों की लेंथ को मापते हैं, तो उस दरवाजे को मापेंगे हम मीटर में। फिर देखो, ये बिल्डिंग की हाइट नापनी है, तो बिल्डिंग ही बहुत बड़ी होती है, इसे भी हम मीटर में मापेंगे। फिर देखो ये एप्पल का वेट है, ये हमें मेज़र करना है, तो एप्पल का वेट कम ही होगा तो हम इसे ग्राम में मेज़र करेंगे। फिर देखो वाटरमेलन है, वाटरमेलन का वेट है मेज़र करना है तो वाटरमेलन काफ़ी बड़ा होता है, बहुत भारी होता है, तो इसका वज़न मेज़र होगा किलोग्राम में। फिर देखो ये बकेट है, बाल्टी जिसमें पेंट है, इसकी हमें कैपेसिटी क्षमता बतानी है। तो मैंने बताया था आपको जब लिक्विड किसी बर्तन में लिक्विड को अपने अंदर रखने की जो क्षमता होती है उसे मेज़र करने के लिए हम लीटर और मिलीलीटर यूनिट यूज़ करते हैं। अगर बर्तन छोटा है तो आप मिलीलीटर यूनिट यूज़ करोगे और बर्तन बड़ा है तो लीटर यूनिट का यूज़ करोगे। तो देखो बाल्टी बड़ी होती है आपकी तो आप लीटर यूनिट का यूज़ करोगे। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो देखो ये सभी आपको पिछली क्लासेस में भी सीखने को मिला है। आपको याद रखना है जहाँ पे आपका लेंथ और हाइट आ रहा है, it means आपसे लंबाई पूछी गई है तो आप सेंटीमीटर और मीटर यूनिट यूज़ करोगे। जहाँ पे आपका क्वांटिटी और कैपेसिटी आ रहा है, it means आपसे उस बर्तन की क्षमता पूछी गई है तो आप लीटर और मिलीलीटर यूनिट यूज़ करोगे। अगर आपका बर्तन छोटा है तो आप मिलीलीटर यूनिट लगाओगे और बड़ा है तो लीटर। और अगर आपसे वेट पूछा गया है तो आप ग्राम और किलोग्राम किलोग्राम यूज़ करोगे। देखो अगर कोई हल्की चीज़ है जिसका वज़न कम है तो आप ग्राम यूनिट यूज़ करोगे और कोई भारी चीज़ है, बड़ी है, जिसका वज़न ज़्यादा है तो आप किलोग्राम यूनिट का इस्तेमाल करोगे। क्लियर है? और अगर कोई बिल्कुल हल्की फुल्की चीज़ है तो आप देखो ग्राम से भी छोटी यूनिट होती है मिलीग्राम, तो बिल्कुल हल्की फुल्की चीज़ों का वज़न मेज़र करने के लिए मिलीग्राम यूनिट का इस्तेमाल करा जाता है। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो देखिए इस चैप्टर में हम यही सीखेंगे जो हमारे मेज़रमेंट की यूनिट्स हैं तो हम एक यूनिट को दूसरे यूनिट में कैसे कन्वर्ट करते हैं। देखो /एक्सरसाइज 10.1 में हम जो हमारी लेंथ है, लंबाई है, उसकी जो यूनिट्स हैं सेंटीमीटर, मीटर और आपका किलोमीटर, तो ये सभी को एक यूनिट को दूसरे यूनिट में कैसे कन्वर्ट करने करते हैं, यही हम इस एक्सरसाइज में सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको मेज़रमेंट ऑफ लेंथ में दिया गया है। देखो लेंथ की जो बेसिक यूनिट है वो है आपकी मीटर, ये आपको याद रखना है, लेंथ की बेसिक यूनिट मीटर है। अब देखो इस टेबल में जो आपकी लेफ्ट साइड है वो बिगेस्ट यूनिट्स हैं, देखो यानी कि मीटर से सारी बड़ी यूनिट्स हैं, और जो राइट साइड को जा रही है आपके वो सारी मीटर से स्मॉलेस्ट छोटी यूनिट्स हैं। तो देखो मीटर से छोटे में आता है आपका decimetre, centimetre, millimetre. Millimetre length की सबसे छोटी यूनिट है। देखो आपने स्केल देखा होगा, स्केल में जो आपके नंबर्स होते हैं वो सेंटीमीटर में होते हैं। अब देखो दो नंबर्स के बीच में टेन लाइंस लगी होती हैं, तो वो टेन लाइंस आपका मिलीमीटर को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको याद रखना है वन सेंटीमीटर आपका टेन मिलीलीटर के इक्वल होता है। क्लियर स्टूडेंट्स? अब देखो मीटर के लेफ्ट को देखो सारी बिगेस्ट बड़ी यूनिट्स हैं। देखो यहाँ पे है आपका डेकामीटर, हेक्टोमीटर, किलोमीटर, ये सारी बड़ी यूनिट है और किलोमीटर लेंथ की सबसे बड़ी यूनिट है। और आपको देखो क्लास थर्ड में भी आपने सीखा था वन किलोमीटर में आपके वन थाउजेंड मीटर होते हैं, आपको ये बातें याद रखनी है। और वन मीटर में आपके वन हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। और देखो मैंने अभी आपको रूलर से बताया वन सेंटीमीटर में होंगे आपके टेन मिलीमीटर। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो देखो ये आपको याद रखना है। अब आगे देखो conversion of the units, units को कन्वर्ट कैसे करते हैं। देखो अगर आप बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो, देखो ये आपको इस टेबल को याद रखना है। देखो बड़े से छोटी जो लेंथ की यूनिट्स है देखो वो आपकी किलोमीटर से स्टार्ट हो रही है। किलोमीटर सबसे बड़ी यूनिट है लेंथ की, फिर किलोमीटर के बाद आता है हेक्टोमीटर, फिर डेकामीटर, फिर मीटर, फिर डेसीमीटर, फिर सेंटीमीटर और लास्ट में सबसे छोटी यूनिट है लेंथ की मिलीमीटर। तो देखो जब आप यूनिट्स को बड़े से छोटे में कन्वर्ट कर रहे हो, बड़े यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो, तो आपको याद रखना है आप उसे टेन से मल्टीप्लाई करोगे। देखो जैसे आपने किलोमीटर को हेक्टोमीटर में कन्वर्ट करना है तो आप टेन से मल्टीप्लाई करोगे, हेक्टोमीटर को आपको डेकामीटर में करना है तो टेन से मल्टीप्लाई करोगे, इसे आप अगर मीटर में कन्वर्ट करोगे तो टेन से मल्टीप्लाई करोगे और मीटर को डेसीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो टेन से मल्टीप्लाई करोगे। ऐसे ही देखो इसे अगर सेंटीमीटर में करोगे तो टेन से मल्टीप्लाई करोगे और सेंटीमीटर को मिलीमीटर में करोगे तो भी टेन से मल्टीप्लाई करोगे। तो स्टूडेंट्स ये बात आपको याद रखनी है। आगे देखो आप ये एग्जाम्पल्स भी दिए गए हैं आपको। अब देखो अगर आप स्मॉलर यूनिट को बिगर यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो, एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो, तो स्टूडेंट्स आपको टेन से डिवाइड करना होगा। ये बात आपको याद रखनी है। अगर आप बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप टेन से मल्टीप्लाई करोगे और अगर आप छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप टेन से डिवाइड करोगे। जैसे देखो आप मिलीमीटर है उसे सेंटीमीटर में, एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप उसे टेन से डिवाइड करोगे, सेंटीमीटर को डेसीमीटर में कन्वर्ट कर रहे हो तो टेन से डिवाइड करोगे। ऐसे ही आपको डिवाइड करते जाना है। अब जो देखिए अब शुरू होती है आपकी /एक्सरसाइज 10.1। इसका देखो ए पार्ट आपको दिया गया है चेंज टू सेंटीमीटर। देखो नीचे आपको कुछ लेंथ दी गई है मीटर में जिन्हें आपको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो देखो जैसा कि आप जानते हो वन मीटर आपका वन हंड्रेड सेंटीमीटर के इक्वल होता है, ये बात आपको याद रखनी है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है फर्स्ट थ्री मीटर में कितने सेंटीमीटर्स होंगे, तो आप थ्री को वन हंड्रेड में से मल्टीप्लाई कर दो। देखो मैंने आपको बताया था आप एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट करो तो आपको मल्टीप्लाई करना होगा।
तो देखो थ्री को वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा तो आया थ्री हंड्रेड और आपको यहाँ पे यूनिट भी चेंज करनी है, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो तो सेंटीमीटर यूनिट लगाओगे। तो देखो थ्री मीटर में हुए आपके थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर। क्लियर है स्टूडेंट्स? देखो नेक्स्ट भी ऐसे होगा। फिर थर्ड देखो, थर्ड में आपको दिया गया है eight metre and fourteen centimetre, इसे सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो। तो देखो फोर्टीन तो आपका ऑलरेडी सेंटीमीटर में है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप एट मीटर को कन्वर्ट करो सेंटीमीटर में। तो एट मीटर को कन्वर्ट करने के लिए एट को करना होगा वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो हमारे पास आया एट हंड्रेड। अब इस एट हंड्रेड में इस फोर्टीन सेंटीमीटर को ऐड कर दो तो आंसर हुआ eight hundred fourteen centimetre. Clear है स्टूडेंट्स? तो देखिए ए पार्ट आपका ऐसे ही होगा। आगे देखिए बी पार्ट। बी पार्ट जो है वो आपका ए पार्ट के जस्ट अपोजिट है। इसमें देखो क्या करना है, आपको सेंटीमीटर में लेंथ दी गई है, उन्हें आपको मीटर में कन्वर्ट करना है। तो देखो अब आप क्या कर रहे हो, एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो, तो आपको डिवाइड करना होगा। जैसा कि आप जानते हो आपका जो सौ सेंटीमीटर है उससे वन मीटर बनता है, तो आप वन हंड्रेड से डिवाइड करोगे। जैसे कि देखो फर्स्ट आपको दिया गया है सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर, इसे मीटर में कन्वर्ट करो तो सिक्स हंड्रेड को वन हंड्रेड से डिवाइड कर दो, डिवाइड करने पे आया सिक्स, और देखो यहाँ यूनिट भी चेंज हो जाएगी, आपका मीटर हो जाएगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? नेक्स्ट देखो आपको दिया गया है सेकेंड nine hundred twenty five centimetre, इसे कन्वर्ट करना है आपको मीटर में। तो नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को वन हंड्रेड से डिवाइड कर दो। तो देखो अगर हम इसे वन हंड्रेड से डिवाइड करते हैं, देखिए नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को वन हंड्रेड से डिवाइड करा तो देखो ये आपका वन हंड्रेड नाइन ज़ा नाइन हंड्रेड से हुआ, माइनस करने पे देखो ट्वेंटी फाइव रिमाइंडर आया, नाइन क्वोशंट आया। तो देखो जो नाइन है, देखो इस नंबर का फर्स्ट डिजिट है नाइन, तो नाइन क्वोशंट आया तो ये तो हो जाएगा आपका नाइन मीटर। और जो रिमाइंडर आया ट्वेंटी फाइव, देखो लास्ट की टू डिजिट्स, आप याद रखना जब आप किसी ऐसे नंबर को कन्वर्ट कर रहे हो मीटर में, तो देखो जो लास्ट की टू डिजिट्स होंगी वो आपकी सेंटीमीटर होंगी और जो फर्स्ट जो बाकी डिजिट्स होंगी लेफ्ट की तरफ वो आपकी मीटर होंगी। तो देखो जो क्वोशंट है नाइन वो हुआ मीटर और जो रिमाइंडर है ट्वेंटी फाइव वो होगा आपका सेंटीमीटर। तो आंसर होगा students nine metre twenty five centimetre. Clear है स्टूडेंट्स? तो ये सभी आपके ऐसे होंगे। देखो इसमें क्या करना है आपको, जो पीछे की दो डिजिट है सभी नंबर्स में वो तो होंगी आपकी सेंटीमीटर्स, आपके लेफ्ट राइट की तरफ जो लास्ट की टू डिजिट्स हैं वो आपकी सेंटीमीटर्स होंगी और जो बाकी डिजिट्स बचेंगी लेफ्ट की तरफ वो होंगी आपकी मीटर। ये आपका मैथ्स का टिप है, ये याद रखना है आपको। सी पार्ट में देखो अब आपको किलोमीटर में दिए गई है, डिस्टेंस दिया गया है किलोमीटर में, उसे आपको मीटर में कन्वर्ट करना है। तो देखो ये भी आप जानते हो वन किलोमीटर में आपके वन थाउजेंड मीटर होते हैं। तो देखो अब आप क्या कर रहे हो, एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो, तो आपको करना होगा मल्टीप्लाई। तो देखो वन किलोमीटर आपका वन थाउजेंड मीटर के इक्वल होता है, तो आप वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे। फाइव किलोमीटर में कितने मीटर होंगे, तो देखो फाइव Kilometre is equal to five multiply by one thousand metre. तो देखो फाइव को वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करा तो आया फाइव थाउजेंड मीटर। तो देखो फाइव किलोमीटर में हुए आपके फाइव थाउजेंड मीटर। क्लियर है स्टूडेंट्स? अब देखो फोर्टीन है, फोर्टीन को भी वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो तो फोर्टीन थाउजेंड आएगा। अब थर्ड देखो, थर्ड है आपका eight kilometre and seven hundred five metre. तो देखो सेवन हंड्रेड फाइव तो ऑलरेडी मीटर है, तो इसे ऐड करना होगा बाद में। तो पहले एट किलोमीटर को कन्वर्ट करते हैं हम मीटर में, तो एट को वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा एट थाउजेंड। अब इस एट थाउजेंड में सेवन हंड्रेड फाइव को ऐड कर दो तो आया eight thousand seven hundred five और यूनिट चेंज हो जाएगी, हो जाएगा मीटर। क्लियर है? एक बार नेक्स्ट और देखिए fourth, three and the half kilometre, इसे कन्वर्ट करो मीटर में। तो स्टूडेंट्स देखो थ्री, अब देखो ये थ्री के साथ हाफ वन बाई टू लगा हुआ है, तो देखो हाफ का मतलब होता है आधा, आप जानते हो। तो देखो आधा किलोमीटर का मतलब क्या होगा, देखो वन किलोमीटर में होते हैं आपके वन थाउजेंड मीटर, तो इसका आधा क्या होगा, वन थाउजेंड का आधा कर दो फाइव हंड्रेड मीटर। तो देखो हाफ किलोमीटर का मतलब हुआ फाइव हंड्रेड मीटर। तो देखो ये तो आपका मीटर में ही आ गया, तो फाइव हंड्रेड मीटर आपके ऐड होंगे। पहले आप थ्री किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करो, फिर उसमें फाइव हंड्रेड मीटर को ऐड कर देना। तो देखिए थ्री किलोमीटर को हमने कन्वर्ट किया मीटर में, तो three multiply by one thousand, तो देखो थ्री थाउजेंड आया आपका आंसर। उसमें देखो हाफ किलोमीटर का मतलब था आपका five hundred metre, five hundred metre को ऐड कर दो, तो ऐड करने पे आया three thousand five hundred metre. Clear है स्टूडेंट्स? तो देखो सी पार्ट है, बाकी सभी भी ऐसे होंगे। आगे देखिए डी पार्ट, डी पार्ट आपका सी पार्ट के जस्ट अपोजिट है। अब आपको देखो मीटर में दिया गया है लेंथ, उसे आपको किलोमीटर और मीटर में कन्वर्ट करना है। तो देखो एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप करोगे डिवाइड। तो देखो जैसा कि आप जानते हो वन थाउजेंड मीटर से आपका वन किलोमीटर बनता है, तो आप वन थाउजेंड से डिवाइड करोगे। जैसे देखो फर्स्ट आपको दिया गया है five thousand one hundred seventy five metre, इसे किलोमीटर में कन्वर्ट करो तो five thousand one hundred seventy five को वन थाउजेंड से हमने डिवाइड करा, तो देखो क्वोशेंट में आया फाइव, देखो ये बन जाएगा आपका जो ये फाइव है ये क्वोशेंट में आया, तो ये हो गया आपका किलोमीटर। और जो लास्ट की राइट की तरफ लास्ट की थ्री डिजिट्स बची वो होंगी आपकी मीटर। ये टिप है, याद रखना है। देखो जब भी आपको ऐसे मीटर को किलोमीटर में चेंज करना हो तो देखो जो आपकी राइट की तरफ लास्ट की थ्री डिजिट्स होती हैं वो तो होती है <coughs> वो तो होती हैं आपकी मीटर, उसके बाद जो लेफ़्ट की तरफ डिजिट बढ़ती हैं वो होती हैं आपकी किलोमीटर। तो देखो five thousand one hundred seventy five metre में देखो लास्ट की राइट की तरफ जो लास्ट की थ्री डिजिट्स हैं वो है one seven five, one hundred seventy five, तो ये हो गई मीटर। और जो आपकी बाकी डिजिट्स बची राइट की तरफ वो होगी आपकी किलोमीटर। तो देखो five kilometre and one hundred seventy five metre. ऐसे ही देखो नेक्स्ट है थ्री थाउजेंड मीटर, तो देखो थ्री थाउजेंड है पूरा, देखो इसमें जो लास्ट के थ्री डिजिट्स हैं ज़ीरो ज़ीरो है, ज़ीरो का मतलब कुछ भी नहीं। और देखो फिर बचा आपका थ्री, तो थ्री किलोमीटर। ऐसे ही देखो अगला है one thousand nine hundred fifty metre. तो देखो इसमें लास्ट के जो थ्री डिजिट्स हैं वो है नाइन हंड्रेड फिफ्टी, वो हो गए मीटर, और फिर बचा वन, वो हुआ किलोमीटर। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे देखिए E part, change the following, इसे आपको चेंज करना है। जैसे फर्स्ट आपको दिया गया है sixty one centimetre nine millimetre into millimetre. देखो इसे आपको sixty one centimetre nine millimetre को मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो देखो आप जानते हो मिलीमीटर जो है वो सेंटीमीटर से छोटी यूनिट है। जो स्केल में आपके दो दो सेंटीमीटर नंबर्स के बीच में जो लाइंस होती है टेन लाइंस, वो आपका मिलीमीटर होता है। तो वन सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर हुए। तो अब आपको क्या करना होगा, जब आप एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो <clears throat> तो आपको क्या करना होगा, आपको करना होगा मल्टीप्लाई। और जैसा कि आप जानते हो वन सेंटीमीटर आपका टेन मिलीमीटर के इक्वल होता है, तो टेन से मल्टीप्लाई करोगे। तो देखो यहाँ पे sixty one centimetre and nine millimetre, तो मिलीमीटर तो ऑलरेडी मिलीमीटर है तो ये बाद में ऐड होगा। सिक्सटी वन सेंटीमीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमने टेन से मल्टीप्लाई करा तो आया सिक्स हंड्रेड टेन मिलीमीटर। फिर इसमें नाइन को ऐड कर दो, नाइन को ऐड करने पे आया six hundred nineteen millimetre. Clear है स्टूडेंट्स? आगे देखिए second, twelve decimetre five centimetre into centimetre, इसे भी आपको कन्वर्ट करना है स्टूडेंट्स। तो ये भी आपका ऐसे होगा। देखो अब आपको क्या करना है, डेसीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो देखो जो फाइव है वो तो ऑलरेडी सेंटीमीटर है तो वो बाद में ऐड होगा। अब ट्वेल्व डेसीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, टेन से मल्टीप्लाई करना होगा। देखो डेसीमीटर सेंटीमीटर से बड़ी यूनिट है, तो एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो आप, तो आपको क्या करना होगा, तो आपको उसे मल्टीप्लाई करना होगा। तो आप इसे टेन से मल्टीप्लाई करोगे, देखो बाकी भी आपके ऐसे होंगे। तो स्टूडेंट्स देखिए आपकी /एक्सरसाइज 10.1 यहीं पे कंप्लीट होती है। इस एक्सरसाइज में हमने लेंथ की जो यूनिट्स हैं, एक यूनिट को दूसरी यूनिट में कैसे कन्वर्ट किया जाता है ये सीखा। स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आप इस एक्सरसाइज को अपनी बुक में करोगे और इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करोगे। Thank you.